नमस्कार प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। तो HSSC ALM, आपको एलम की जो एक एक जो जानकारी है, अपडेट है, वो आप सभी को जब एलम की जो पोस्ट निकली थी उस टाइम से लेकर यानी कि कंटिन्यू आप सभी को इस चैनल के माध्यम से मिल रही है। और एज ए टीचर यानी कि असिस्टेंट लाइनमैन के जो भी अपडेट है वो आपको देना ज़रूरी है, क्योंकि सारे बच्चे जो लाइनमैन वाले वो हमसे जुड़े हुए हैं। बिल्कुल आपने स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक क्या है हमारे साथ है, आप सही सभी ने सहयोग किया है बिल्कुल। तो अब एलम का एग्ज़ाम भी हो चुका है, ठीक है, और डीवी के लिए रिजल्ट भी आ चुका है, जिसमें से क्या है दस हज़ार बच्चों को क्या है डीवी के लिए बुलाया गया, आप सभी को पता होगा इस चीज़ के लिए। तो दस हज़ार जो बच्चे हैं वो डीवी के लिए क्या है इनको कॉल किया गया है। दस हज़ार बच्चे हैं वो डीवी के लिए, यहाँ पर इनका नाम है। और लगभग आप सभी को पता है कि इस जो एलम के एग्ज़ाम के लिए सुनने में यही आ रहा है लगभग साठ हज़ार के करीब क्या है फॉर्म भरे गए थे हरियाणा के अंदर से, ठीक है, जिसमें से और सुनने में यही आया भी सताईस हज़ार के करीब बच्चों ने क्या है इसका एग्ज़ाम भी दिया था, यानी कि तीस हज़ार बच्चे पेंडिंग भी है। तीस हज़ार पेंडिंग क्या रहेंगे, अब तो दस हज़ार इसमें चले गए, यानी कि अब जो बच्चे बचे पचास हज़ार बच्चे क्या है अभी तक, यानी कि वो जिनका एग्ज़ाम वगैरह क्लियर नहीं हुआ वो बचे हुए हैं, ठीक है। दस हज़ारों का तो दस हज़ार जो बच्चे हैं उनका तो इस लिस्ट के अंदर वैसे नाम आ गया है, फाइनल तो तेरह सौ ही होंगे, लेकिन लिस्ट में नाम जरूर आया, उन्होंने मेहनत की है, मेहनत के बल पर उनका बिल्कुल नाम आया है। तो अब जो मेन मुद्दा बना हुआ है आप सभी ने देख लिया होगा सोशल मीडिया के अंदर भी, स्पष्ट मुद्दा क्या है आप सभी को पता है। अब जो बच्चे रिजल्ट की बजाय, यानी कि एलम का रिजल्ट कब आएगा इसकी बजाय सबसे बड़ा जो मुद्दा बना हुआ है, या फिर अब जो बच्चे ये नहीं पूछ रहे भी नई वैकेंसीज कब आएगी और आगे जो एलम की तैयारी कैसे करें, किस तरह से करें, नई आगे जो डिपार्टमेंट को बोले भी वैकेंसीज कब आएगी, ये मुद्दा ज़्यादा बना हुआ है। इन सभी बातों को छोड़कर मेन जो आजकल जो आप सभी ने देख लिया होगा सोशल मीडिया पे स्पष्ट QUALIFICATION का, यानी कि एलम के लिए जो स्पष्ट QUALIFICATION है वो है क्या, इस चीज़ पर क्या है बच्चे ज़्यादा बात कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक्टिव हो रहे हैं। अभी आप सभी ने देख लिया होगा, आप सभी अलग-अलग ग्रुप में जुड़े हुए हो, ठीक है। तो इस चीज़ को लेकर एक जो आज RTI की बात मैं आपके सामने करने जा रहा हूँ, ठीक है। जो भी जिन बच्चों को अच्छा लगे बिल्कुल आपको इस चीज़ का श्रेय देना चाहिए भी हाँ जी सर आपने सही काम किया है ये, ठीक है। लेकिन आप सभी को पता है भी समाज के अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह के क्या है जो है वो लोग रहते हैं। तो वो तो कुछ पॉजिटिव भी कहेंगे, कुछ नेगेटिव भी कहेंगे, लेकिन जो सही है उसकी बात बिल्कुल सही रहेगी, ठीक है। तो इस चीज़ पर हमें क्या कुछ RTI लगानी है, मैंने क्या कुछ RTI के अंदर लिखा है उस चीज़ के बारे में हम चर्चा करेंगे। बिल्कुल यहाँ पर एक एक बात हम रखेंगे, ठीक है। तो एक बार मैं सबसे पहले RTI जो मैंने लिखी है, ठीक है ना, यानी कि जो RTI के लिए जो एप्लीकेशन लिखते हैं सबसे पहले उस एप्लीकेशन में क्या कुछ लिखा हुआ है वो मैं सारी बातें आप सभी को बताते, बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो सुनिए ध्यान से। ये तो ये है एप्लीकेशन का फॉर्मेट, आप देख सकते हो। ये जो एप्लीकेशन मैंने जो लिखी है सेवा में श्रीमान मैनेजिंग डायरेक्टर यानी कि डायरेक्ट एमडी को लिखी हुई है, ठीक है ना। जो एमडी है मैनेजिंग डायरेक्टर है U H B V N L Uttar Haryana बिजली वितरण निगम लिमिटेड के जो एमडी है उनको मैंने लिखी है, सेक्टर छः पंचकूला में। क्या कुछ इस एप्लीकेशन के अंदर मेन विषय क्या है वो आप देख लीजिए। विषय यही है कि U H B N L में असिस्टेंट लाइनमैन पद के लिए स्पष्ट QUALIFICATION जानने हेतु, यानी कि इस चीज़ का आप हमें स्पष्ट कीजिए भी QUALIFICATION है क्या, क्योंकि आप सभी ने देखा होगा इतने दिनों से क्या है बेचारे जो बच्चे हैं IT वाले हैं चाहे डिप्लोमा वाले कोई भी हो, ठीक है ना, सारे HSSC बोर्ड में गए हैं। इतनी बार उन्होंने वहाँ पर HSSC जो चेयरमैन सर से मिले भी होंगे, वहाँ पर जाने का उनका किराया भी लगता है, खर्चा भी लगता है, लेकिन कोई भी अभी तक फिक्स अभी तक क्या जवाब किसी को नहीं मिला है, किसी भी बच्चे को क्लियर कट जो बातें हैं वो अभी तक नहीं मिली है। सभी को बस घुमा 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 फिरा के बातें सारी वो कर रहे हैं। तो अभी तक कोई भी फिक्स बात नहीं है। आप सभी ने देख लिया होगा कि हरियाणा के अंदर ही ऐसा सिस्टम चलता है ये पूरा, जितने भी अदर स्टेट है उनमें इतनी जो है वो बच्चों के साथ है वो नहीं बातें होती, लेकिन हरियाणा के अंदर ज़्यादा ही कुछ अब इन दिनों में हो रहा है, आप सभी ने देख लिया होगा। ना तो फिक्स सिलेबस है, ना कुछ फिक्स पैटर्न बता रखा है, और ना अभी फिक्स जो जॉब निकली है उसकी QUALIFICATION बता रहे हैं, फिक्स QUALIFICATION क्या है। इससे बच्चे आपस में क्या है मनमुटाव ज़्यादा हो रहा है बच्चों के बीच में। तो ये मनमुटाव कम करने के लिए थोड़ा सा छोटा सा मैंने एक कदम उठाया है कि बच्चों के बीच में आपस में कोई भी मनमुटाव ना हो, ठीक है। इस चीज़ को लेकर ये जो मैंने वीडियो और ये जो RTI जो लगाने का मैंने जो एक मुद्दा उठाया है वो आप सभी के लिए, साथियों के लिए ही है, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए देखते हैं क्या कुछ इसमें रहेगा, पूरा ध्यान से सुनिए।
मैंने सबसे पहले इसके अंदर क्या लिखा है, महोदय निवेदन है कि 5 जुलाई 2019 को हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा एडवर्टाइजमेंट नंबर ग्यारह स्लैश दो हज़ार उन्नीस एलम के कुछ पद निकाले गए हैं, गए दिन जिनका पेपर नवंबर माह में हुआ, ठीक है, नवंबर माह में हुआ। तो पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया में एलम के लिए स्पष्ट QUALIFICATION को लेकर बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है, जिसमें आईटीआई, डिप्लोमा और बीटेक वाले बच्चों के बीच में बहस छिड़ी हुई है कि अगर डिप्लोमा और बीटेक वाले बच्चे इस पद के लिए योग्य है तो आईटीआई वाले उम्मीदवार कोर्ट केस के लिए बोल रहे हैं, और, और अगर डिप्लोमा और बीटेक वाले उम्मीदवारों को इस पद के लिए योग्य नहीं मानते तो डिप्लोमा और बीटेक वाले उम्मीदवारों बोल रहे हैं, उम्मीदवार बोल रहे हैं कि हम कोर्ट केस करेंगे। तो मतलब अब तो दोनों साइड में कोर्ट केस की बातें चल रही है, कोर्ट केस यहाँ भी है, कोर्ट केस यहाँ भी है। तो ये आप सभी साथियों के हाथ में भर्ती को लटकाना है, भर्ती को लंबी लेके जानी है, ठीक है ना। तो ये तभी तो मैं आप सभी को, जितने बच्चों ने मुझे बोला है अभी इस चीज़ के लिए आप बोलिए, तो मैंने आप सभी बच्चों को सिर्फ यही एडवाइस दी है कि पहले आप डिपार्टमेंट से पूछिए क्या कुछ डिपार्टमेंट के जो मेन QUALIFICATION है वो क्या है, वो जानना ज़रूरी है, उसके बाद ही आप कुछ कदम उठा सकते हो, ठीक है। तो आप सभी से अनुरोध है कि U H B V N L में एलम पद के लिए स्पष्ट QUALIFICATION बताने का कष्ट करें ताकि बच्चों में आपसी मनमुटाव न हो। ये मैंने एक छोटी सी एप्लीकेशन लिखी है, तो किसी स्टूडेंट को अगर लगे भी हाँ इसमें कुछ फेरबदल करना चाहिए तो आपका सुझाव आप ज़रूर बताएँ, ठीक है। व्हाट्सअप आप मैसेज कर सकते हो। और किसी को मुझे पता है भी किसी को लगेगा सर उनका पक्ष ले रहे हैं, किसी को लगेगा सर दूसरी साइड में पक्ष ले रहे हैं। मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में ही बोल दिया, मैं तो ये मानता हूँ बच्चों के बीच में आपसी कोई भी मन मुटाव ना हो, ठीक है। और जो डिपार्टमेंट करेगा उनसे क्या है, जो हमें राइट जो अप्रोप्रिएट जो भी बातें हैं वो पूछनी ज़रूरी है। एच एस एस सी ने देख लिया होगा इतने दिनों से क्या है आप उनके चक्कर लगा रहे हो, एच एस एस सी के चेयरमैन सर से मिले हो, इतने बच्चे इकट्ठे होके गए हैं, खर्चा लगता है, ठीक है। लेकिन उनका सिर्फ जवाब यही होता है डिपार्टमेंट पे, डिपार्टमेंट बोलता है हमने एच एस एस सी को सब कुछ दे दिया। तो लास्ट हमारा मेन मकसद यही है कि अभी हम एक RTI के द्वारा क्या है इस चीज़ को क्लेरिफाई करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो यही कुछ जानकारी थी आप सभी साथियों के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको ये जो RTI लगाई है, और आप सभी बच्चों में से जितने भी साथी और भी है ना जिनको RTI का पता है भी RTI कैसे लगाते हैं, ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या है इस आप डिपार्टमेंट के अंदर U H B V N L आप डिपार्टमेंट को इस चीज़ के लिए RTI ज़रूर लगाएँ। ये जो मैंने लिखा है आप स्पष्ट या फिर ये बातें लिखे, कुछ अलग आपके आपके अंदर भी कुछ ना कुछ जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा नॉलेज है उसको आप क्या है इसके अंदर आप लिख सकते हो, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा हम RTI लगाएंगे उसका हमें फ़ायदा मिलेगा और डायरेक्ट क्या जल्द ही क्या है इस चीज़ पर वो डिसीजन लेंगे फिर, ठीक है, ताकि बच्चों को जो जो बहका रहे हैं, वह बहला फुसला रहे हैं जो HSSC के द्वारा, वो ना हो, ठीक है। तो जो बच्चों को गुमराह कर रहे हैं वो बातें न हो, तो इससे हमें स्पष्ट हो जाएगा। तो जितने भी साथी जो RTI लगाने का जिनको पता है वो ज़रूर क्या है एक एप्लीकेशन लिखोगे आप इस तरह से फॉर्मेट पे, ठीक है ना। यानी कि जो भी आपके पास ब्लैंक पेपर है, कोई भी ए फोर साइज पेज है, उस पर आप लिखिए। एप्लीकेशन को लिख कर उसमें डीडी लगता है, एक डिमांड ड्राफ्ट जिसे बोलते हैं, या फिर आईपीओ लगा सकते हो आप, ठीक है ना, इंडियन पोस्ट। तो पोस्ट ऑफिस से आपको क्या है एक आईपीओ मिल जाएगा। आईपीओ आप लेके, लगभग आईपीओ दस रुपये का वो आईपीओ होता है, वो आईपीओ लेके और वो जो आप ये जो एप्लीकेशन एनवलोप में डालोगे, साथ में उसके अंदर आपको वो आईपीओ भी डालना होगा, ठीक है। तो वो आईपीओ डालोगे, उसके बाद ये एप्लीकेशन डाल दोगे, उसके अंदर ऊपर जो आपको एड्रेस लिखना है वो आपको UHBVNL का जो पंचकूला में जो डिपार्टमेंट का एड्रेस है वो आपको एड्रेस लिखना है, क्योंकि हमें वहीं पर क्या है उसको पहुंचाना है। ओके, यही जानकारी थी आप सभी साथियों के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है। तो सभी साथियों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट है, आपसी मनमुटाव को छोड़कर आप क्या है एक बार ये जो मैंने RTI का जो ये बात आपको बताई है, ये आप RTI ज़रूर लगाएं, ठीक है ना। RTI का जवाब आने के बाद आपको क्या है जो भी आपको डिसीजन लेना है वो बाद की बात है, ठीक है। तो ये काम आप सभी साथी ज़रूर करें। तो धन्यवाद।